खेल जगत से एक बुरी खबर सामरी आ रही है आपको बता दे इस वक्त की बड़ी खबर भारत के पूर्व क्रिकेटर भीशन सिंग बेदी का निधन हो चुका है 77 साल की उमर में उन्होंने आखरी सास ली बेदी ने भारत के लिए कुल 77 अंतराज़्टी ये मैच खेले जिसमें से 273 विकेट छटके थे बेदी को भारती एक टेस्ट इतिहास की भेतरीन स्पिनर्श में से एक माना जाता था उन्होंने अपने दम पर ही कई मैच जिताए थे इसे बीच में भारत के लिए 1966 से लेकर के 1989 तक टेस्ट क्रिकेट खेला वे भारत के मश्चूर स्पिनर्श चौकडी में से एक थे जिसमें इरा पल्ली, श्री निवास और भागवन्त चंदर शेकर शामिल थे चारों ने मिल करके 231 टेस्ट खेले थे और 803 पर विकेट हासल किये थे बेदी ने कोलकता टेस्ट में ऑस्ट्रेलिया के खिराफ पारी खेली तो सभी के विकेट चटक लिए और रन भी अच्छे बनाए अब ऐसे में वे एक पारी सबसे सर्वस्रिष्ट प्रदर्शनों मे से एक शामिल हो गई तमाम क्रिकेटर्स इस वक्त भीशन सिंग बेदी को श्रधांजली दे रही हैं 77 साल की उम्र में उनके निधन को लेकर के उनके खेल के इतिहास को लेकर के उनकी भारतिये टेस्ट क्रिकेट में बहतरीन प्रदर्शन को लेकर के इन दोनों चर्चाय की जा रही है और परिवार को सभी यहां समवेदना व्यक्त कर रही है भीशन सिंग बेदी को हर खिलाडी यहां श्रधांजली दे रहा है